हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हीरा सिंगर थोड चैनल में आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं मंबई ट्रांस हर्बर लिंक प्रियोजना के बारे में जी हाँ इंतजार की घड़ी अब समाप्त होने वाली है और 12 जनवरी 2024 को हमारे देश का सबसे लंबा ब्रिज मुंबई ट्रांस हर्बर लिंक प्रियोजना का उदगाटन परधार मांतरी श्री मुंदी द्वारा होने जा रहा है बर्तमान समय में किसी भी बाटर बॉड़ी के उपर बनने वाला ये मारे देश का सबसे लंबा ब्रिज होगा इस ब्रिज के निर्मान के कारण मुंबई और नवी मुंबई के बीच कनेक्टिविटी और भी ज़्यादा बेहतर हो जाएगी और जैसा कि आपको पता है कि बर्तमान समय में नवी मुंबई में नवी मुंबई इंटरनेशनल एरपोर्ट का निर्मान कारी चल रहा है तो ट्रांस हर्बर लिंक प्रियोजना के निर्मान के बाद नवी मुंबई एरपोर्ट की भी मुंबई शेहर में कनेक्टिविटी काफी अच्छी हो जाएगी इस प्रियोजना के निर्मान के कारण मंबई शहर का विकास और विस्तार पूर्व दिशा की तरफ और भी तेजगती से हो पाएगा तो आज के इस वीडियो में मंबई ट्रांस हर्बर लिंक प्रियोजना के उपर शंशित बात करेंगे अगर वीडियो पुसंद आए तो प्लीज क्रिप्या करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले मंबई ट्रांस हर्बर लिंक प्रियोजना के कुलन बाई 21.8 किलोमीटर है इस प्रियोजना का निर्मान मंबई मेट्रो पलिटन रिजन डिवल्पमेंट अथियोरिटी अर्थाथ S.M.M.R.D.A. द्वारकिया जा रहा है और इस प्रियोजना को अटल बिहारी बाजपाई ट्रांस हर्बर लिंक प्रियोजना के नाम से भी जाना जाता है ये प्रियोजना मुंबाई के शेबरी से शुरू होकर नई मुंबाई के चिरले गाम के पास जाकर समापत होती है वैसे इस प्रियोजना का निर्मान कारियो को पूरा करने की डेडलाइन दिसंबर 2 या 23 में रखी गई थी प्रन्तु कुछ बिलंब होने के कारण इस प्रियोजना को जन्वरी 2 यार चोबी में यतियाद के लिए खोला जाएगा बरतमान में समय में इस प्रियोजना का निर्मान कारे लगबग पूरा हो चुका है ये एक सिक्स लेन का एक्सेस कंट्रोल्ड हाईवे ब्रिज है आपको बता दे की बरतमान समय में मुंबई के सेबरी से नवी मुंबई के चिरली गाम के बीच यात्रा दुरान लगबग एक गंटे का समय लग जाता है परन्तु मुंबई ट्रांस हर्बर लिंक परियोजना के निर्मान के बाद इस दूरी को मातर 20 मिनट में पूरा किया जा सकेगा ये ब्रिज सेबरी मड फ्लैट्स पीर पाप जेटी और थाना क्रीक से होकर गुजरती है इस परियोजना के अंतरगत सेबरी एंड की तरफ 3 लेवल इंटरचेंज का निर्मान किया जा रहा है जो कि इस ब्रिज को सेबरी, बरली, एलिवेटर, कोडिडोर और स्टन पर भी से कनेक्ट को करेगा और नमी मुंबई की तरफ दो इंटरचेंजन का निर्मान किया गया है एक शीवाजी नगर के पास और दूसरा चिरले गाम के पास और चिरले गाम के पास यह परियोजना नैशनल हाइबेन नमबर 348 से जाकर मिलती है मुंबई ट्रांस हारबर लिंक परियोजना के निर्मान की अधार शीला परधान मंतरी शिरी नरेंदर मोदी द्वारत दिसंबर 2.16 में रखी गए थी वर्ष 2.17 में इस परियोजना के निर्मान के लिए टेंडर्स को अवन्ट किया गया है और अपरेल दोहिया ठारा में इस पर परियोजना का निर्मान कारे शुरू किया गया परियोजना का निर्मान कुल चार चारनों में किया जा रहा है इस परियोजना के पैकेस बन की लंबाई 10.13 किलो मिटर है और इसका निर्मान L&T और जपान की कमपनिया आई आई द्वारा किया जा रहा है इस प्रियोजना के पैकस 2 की लंबाई शाद दिशमलब 8 किलो मिटर है और इसका निर्मान टाट पर लिम्टर्ड और साउथ कोरिया की कमपनि देवू नसी द्वारा किया जा रहा है प्रियोजना के पैकेस्ट की लंबाई 3.16 किलो मिटर है और पैकेस्ट 3 नवी मंबाई के शीवाजी नागर के से शुरू होकर चिरले गाम के पास जाकर समात होती है और इसका निरमान लोरंस एंड डब कंस्ट्रक्शन निम्टर्ड द्वारा किया जा रहा है और इस प्रियोजना के पैकेस्ट 4 के अंतरगत L टीलेजन्ट ट्रांसपोर्ट सिस्टम अर्थात ITTS का निरमान किया जा रहा है जिसके अंतरगत टॉल एंडि ट्रांस्पourट मेनेज़मेंट सिस्टम एंड इन पेटीबर का इंटरनेशनल किया जा रहा है पूरे प्रियोजनुन के अंतरगत कुल चार स्थानों पर इंटरचेंज का निरमान किया जा रहा है वर्तमान समय में इसके तीन इंटर्चेंज का निर्मान कारे लगबग पूरा कर लिया गया है जो की है पहला सेबरी इंटर्चेंज, दूसरा शिवाजी नगर इंटर्चेंज और तीसरा चिरली इंटर्चेंज चेंज और वर्तमन समय में नवी मुंबई में इसके चोथे इंटरचेंज का निर्मान कारे चल रहा है जिसका निर्मान मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक और स्टेट हाईवे नमबर चुरूंजा के बीच जिसाई तालुका के पास किया जा रहा है आपको वता दें की निर्मान कारे पूरा होने जाने के बाद इस ब्रीज पर 100 किलोमेटर प्रती घंटा की रफ्तार से बाहनों को चलाया जा सकेगा इस ब्रीज की कुलनमबाई लगबग 27 मीटर होगी इसके साथ ही प्रियोजना के अंतरकत 2 अमर्जेंसी एकजेट्र लैन का निर्मान भी किया गया है इस ब्रिज के परतेक लेंड की चुड़ाई लगबग 3.5 मिटर होगी और इसके एमरजेंसी लेंड की चुड़ाई 2.5 मिटर होगी इस ते साथ ही इस मीडियन के चुड़ाई लगबग 75 मिटर होगी इस ब्रिज के फांडेशन की डेप्थ लगबग 47 मिटर है पूरे 21.8 किलो मिटर नमबाई में लगबग 1300 होल पियर्स का निर्मान किया गया है जिसमें से समुंदर के अंदर लगबग 189 पियर्स को स्थापित किया गया है मुंबाई ट्रांस हर्बर लिंक की समुंदर की सता से उचाई लगबग 25 मिटर है असानी से बड़ा समुद्री जहाज इस बरीज के नीचे से होकर गुजर सकता है समुद्री जहाजों के आगवन के लिए इस परियोजने के बीचो बीच लगबग 4 किलोमेटर लंबा स्टील स्पैन का शेक्शन होगा जो की समंदरी जहाजों के गुजरने के लिए एप्रोपीरियेट नाम से जाना जाता है सबसे लंबे OCD स्पैन की लंबाई लगबग 180 मिटर है और सबसे छोटे OCD स्पैन की लंबाई लगबग 100 मिटर है आपको बता दें की एक OCD ब्रिज कम बजन के साथ स्टांज स्ट्चर होता है कंक्रीट किया कंपोर्टिव गडर्ड ब्रिज की तुलना में और इस मुंबाई ट्रांसरबर लिंक प्रियुजना के निर्मान में OCD स्पंप्स को ही सबसे उप्यूक्त माना गया है OCD स्पंप्स के इलावा इस ब्रिज के स्पैन में इस्तमाल होने वाले प्रिकास्ट सिग्मेंट की लंबाई 3.32 मिटर है और इसकी चुड़ाई 14.8 मिटर है आपको ये भी बता दे कि इस प्रियुजना के निर्मान में लगबग 16.500 टन रिटियोर फोर्स टेंट स्टील है और इस्तमाल किया गया है और 83 अक्यूबिक मीटर कंक्रीट का उप्योग किया गया है पूरे ब्रिज की कुल नमबाई 10,105 प्रिकास्ट सेग्मेंट का इस्तमाल किया गया है इस प्रियोजना में इस्तमाल कियेगे कुल स्टील से नास से अधिक हाबरा ब्रिजेज का निर्वी किया जा सकता है इस प्रियोजना के पैकिस बन के अंतरगत बन रहें इंटरस्टाल्ड पॉर्चन की लंबाई लगबग 2.9 किलो मिटर होगी और मरीन पॉर्चन की लंबाई 6.9 किलो मिटर होगी आपको ये भी बताएं कि इस प्रियोजना को इस परकार से डिजाइन किया गया है कि ये कम से कम सो सालों तक असानी से टिका रहेगा इस प्रियोजना के पैकेस 2 के अंतरगत बन रहा इंटर टायरल प्रियोशन की लगबग कुल लंबाई 2.34 किलो मिटर होगी और मरीन पॉर्चन की लगबग 3.9 किलो मिटर होगी इस प्रियोजना का पैकेस 3 पूरा का पूरा जमीन के उपर अलिवेटर बनाया जा रहा है इस परकार इस पूरे लगबग 22 किलो मिटर लंबे ब्रिज का 16.5 किलो मिटर लंबा भाग समुंदर के उपर बनाया गया है और जमीन के लगबग 5.5 किलोमेटर लंबाई के ब्रीज का निर्मान किया जा रहा है इस प्रियोजना के निर्मान के बाद मुंबई में गोवा और पूने के बीच भी कनेक्टिविटी बेहतर हो जाएगी इस पूरे प्रियोजना के लगबग 8,843 करोड खर्च किया जा रहा है और अब 12 जनवरी 2,24 को इस प्रियोजना का उद्गाटन देश के परधान मंत्री श्रीन रेंदर मोदी द्वारे किया जाना है तो आज की इस वीडियो में इतना ही स्क्रीन पर देख रहे हैं वीडियो पर करके मोदी सरकार पिछले 10 साल में कंप्लीटेट सो प्रियोजनाओं के बारे में वश्य जाने अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज करें लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूला जय हिंद जय भारत जय हिंद